एक बार फिर से विकेंड के वार में सर्मान खान शालीन को लेकर सुम्बुल पर बरसने वाली है एक बार फिर से सर्मान का गुसा फूठे का सुम्बुल तौकिर खान पर जिसके जलक बिक बॉक्स के लेटेस्ट प्रोमो में भी देखने को मिली है जहां सलमान ये कहते नजराए हैं कि सुम्बुल शालीन को लेकर बहत अबसेस्ट है लेकिन क्या बागई शालीन को पसंद करती है सुम्बुल और वो शालीन के लिए तो जैसे भी है विल्ट शो के हाली एपिसोड में जिस तरह से शारीन टीना के बीच बहस में सुम्भूल का बरता दिखा, उनकी बॉडी लेंग्विश दिखी और उन्होंने जैसा रवईया अपनाया उससे सभी काफी शौक है वहीं अब बिग पॉंस के शुक्रवार का वार एपिसोड में सर्मान खान एक बर फिर से सभी घरवालों की क्लाउस लगाते हुए नजर आने वाले हैं पहले तो शालीन और M610 दोनों में से कौन कलग है उस पर एक्शन लेते हुए सर्मान खान सजा सुनाएंगे साथ ही सर्मान फिर से शालीन भनोट की वज़े से सुंबल को आड़े हाथ भिनेंगे सुंबल को फटकर लगाते हुए सर्मान कहेंगे वो शालीन भनोट को लेकार आपजेस्ट हैं सर्मान के इतना कहते ही टीना दत्ता भी अपनी हामी दर्च कराती दिखाई देगी सलमान के इतना कहते ही सुम्बल उनके सामने हाथ चोड़कर रोते हुए कहेंगी कि उन्हें घर जाना है। विल्या पहली बार नहीं है जब शालियन को लेकर सुम्बल को सलमान की डार्ट पड़ी हो। इससे पहली भी सल्मान कई मौकों पर सुम्बुल को समझा चुके हैं और उन्हें गेम पर फोकस करने की सलहा दे चुके हैं यहां तक कि घर में भी कई कंटेस्टेंस सुम्बुल को शालीन से दूर रहने के हिदायत दे चुके हैं लेकिन बार बार शालीन की तरफ सुम्बुल का जाना अब जनता को भी खुब खर रहा है। वहीं इसमार तो सर्मान ने ये तक कह दिया कि सुम्बुल शालीन के लिए बेहद जुनूनी है। ऐसे में क्या इसमार सर्मार की फटकार सुम्बुल के काम आई की। क्यूंकि सुम्बुल के बार बार ऐसा करने से अब वो सोशल मीडिया पर भी ट्रोलिंग का शिकार हो रही है। जहां एक तरफ शालीन बार बार सुम्बुल से किनारा करते नजर आते हैं तो सुम्बुल की सुई घुम फिरकर वापस शालीन के पास आकर ही अटक जाती है। एक तरफ सुम्बुल का तगड़ा फैन बेस उन्हें सपोर्ट तो कर रहा है तो वहीं बिग बॉंस को फॉलो करने वाली जनता को ऐसा लगने लगा है कि सुम्बुल शो की सबसे विक कंटेस्टिन बनती जा रही है और शालीन से नस्दी की उनके गेम पर भरी एफेक्ट ड साथ है कि अगर इस बार सल्मान की फटकार सल्मान का गुस्सा सुम्बुल के काम नहीं आया तो हो सकता है कि सुम्बुल का सफर घर में जौधी खतम भी हो जाए हानकि अब देखने वाली बात रहेगी कि क्या सुम्बुल सल्मान की इस बार की वार्निंग और फटकार को सीर